मुश्कार दोस्तो मेरी यूटूब चानल में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको SC-Lock 150 टैबलेट का रवीव बताने जा रहा हूँ सबस्क्राइब मैं चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चानल सब्सक्राइब करते टाइम बेल का इकॉन दबना ना भूले क्योंकि मेरे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे तो जो SC-Lock 150 MG टैबलेट मार्केट में आती है क्याडिला कमपनी के आती है ये 30 गूली का टैबलेट का प्याक आता है इसकी किमत रहती है 23 रुपए और 6 पैसे निट्टी 3 रुपी देन 86 पैसा तो पूरी जानकारी लेंगे ये दबा क्या चिह चैश्ष के लिए चलती है इसका उसका कैसा करना है इसका इफेट क्या है सबसे पहले दवा डॉक्टर के सला कि नुसा डॉक्टर के पिस्किप्शन के लेनी चाहिए यह दवा आपके नजदे की के ayud कान में मिडिकल स्टोर ने आपको बिल जाएगे इसके content के बारे में देखेंगे क्या content company इसके अंदर डाले है दोस्तों इसके अंदर ranitidine 150 mg single content है single ingredient है ranitidine 150 mg इसके uses के बारे में देखेंगे क्या चीज़ के लिए चलती है तो जो isiloc 150 mg tablet market में आती है इसको antacid दवा बोला जाता है यहने आपको acidity की शिकायत है आपको ग्यास की तकलीब है पेट में गड़बड है तो उससे चुटकर आपाने के लिए दवा दी जाती है यह बहुत ही popular दवा है isiloc 150 mg tablet आपको जो acidity पित जलजल मलमल गयास खाना हजम न होना उसकी जो तकलीब है शिकायत है उससे चुटकर आपाने के लिए में लिए दवा दी जाती है बहुतरीन रिसल्ड पाए गए है इसके इसके side effect के बारे में देखेंगे दवा से आपको क्या दूश्परिनाम हो सकते है यह दवा की वज़े से आपको कुछ side effect दिख सकते है जैसे कि आपको पेट में गडबड़ हो सकती है ड्राइनेसिन मौट आ सकता है और भी कुछ side effect, reaction, allergy आपको नजर आती है तो आपके इसके बारे में देखेंगे कैसा लेना ही जनरल इसको two time in a day दिन में से दो बार भी इसको ले सकते है इसको empty देट चानल, थ्किवर वाचिंग मैं वीडियो